Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग शारजाह हंड्रेड लीग की बात करेंगे, जो कि मैच होने वाला है Gems Education versus Prime Heights Transfers के बीच में। तो चलिए दोनों टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में पिक करेंगे, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कप्तान और वाइस कप्तानशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटेसी टीम भी देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को मिलेगा जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट हम लोग इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर कवर करेंगे। इसके साथ साथ यहाँ से आपको और भी कई सारी टूर्नामेंट्स के वीडियोज़ मिलने वाले हैं, जैसे कि यहाँ पर हम लोग साउथ अफ्रीका और इंडिया की सीरीज कवर कर रहे हैं। इसके साथ साथ यहाँ से आपको बीबीएल की सारी मैचेस के वीडियोस मिल जाएंगे। इनके अलावा और भी कई सारी डोमेस्टिक और इंटरनेशनल मैचेस चलती है, सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको यहीं पर मिलेंगे। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करना है, साथ ही में टेलीग्राम से भी जुड़िएगा, क्योंकि इस मैच की और आगे आने वाली सारी अच्छे मैचेस की फाइनल अपडेट और फाइनल मेरी स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग की जो भी टीम रहेगी वो मैं आपको telegram channel पर देने वाला हूँ। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप लोग को उसी लिंक से telegram channel को ज्वाइन करना है। बात करते हैं इस मैच की, तो ये मैच शाम को सात बजकर पैंतालीस मिनट पर Sharjah cricket stadium Sharjah United Arab Emirates में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट यहाँ पर बैटिंग के लिए अच्छी पिच है। देखो ऐसे रन्स की बात करूँ तो रन्स बनते हैं, हालांकि कई बार यहाँ पर टीम कोलैप्स भी करवा जाती है। जैसे कि आ, कल या परसों की बात करूँ तो I think यहाँ पर सौ भी नहीं बने थे, तो ऐसा भी कुछ हो सकता है। बाकी एवरेज एक सौ चालीस के आसपास यहाँ पर स्कोर बनता हुआ नजर आ सकता है। चेजिंग में यहाँ पर सोलह में से दस मैच चेजिंग करने वाली टीम ने जीती है। पिछले छः मैचेस की बात करूँ तो तीन मैच पहले बैटिंग करने वाली टीम ने जीती है, तीन मैच यहाँ पर चेजिंग करने वाली टीम ने जीती है। तो आंकड़े कभी भी चेंज हो सकते हैं। जम्स एजुकेशन की बात करते हैं, दो मैच के लिए जिसमें से एक जीती है एक हारी है। ओपनिंग में शाहान अकरम और इनके साथ यहाँ पर मोहम्मद अनवर खान ने ओपनिंग करवाया। शाहान अकरम ने पहली मैच के अंदर सत्ताईस रन की एक अच्छी पारी खेली थी, दूसरी मैच के अंदर जीरो पे आउट हो गए। अभी देखो परफॉर्मेंस की बात की जाए तो यहाँ पर इनसे आप लोग एक्सेप्टेशन कर सकते हैं, कई बार यहाँ पर ओवर्स भी करवा लेते हैं। Mohammad Anwar Khan very important pick रहेंगे, यहाँ पर डेफिनेटली लेके भी जाना है। इवन जो लोग रिस्क ले सकते हैं इनको कप्तान या वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। दाऊद एजाज अच्छे टच में, और ये बंदा जब अच्छे टच में हो तो आप लोग इनको कप्तान वाइस कैप्टन कर सकते हैं, क्योंकि सत्तर अस्सी रन बना सकता है, इवन सेंचुरी तक कर सकता है। तो दाऊद एजाज आपके लिए एक ट्रम्प कार्ड बन सकते हैं इनको कप्तान वाइस कैप्टनशिप के लिए। बाकी एज अ प्लेयर तो इनको लेके ही जाना है। डेनियल लियाकत को लास्ट मैच के अंदर भी हमने लिया था, हालांकि कुछ किया नहीं इन्होंने। सत्रह रन के पहली मैच के अंदर, दूसरी मैच के अंदर चौदह किए। ओवरऑल उनचालीस मैच के अंदर करीब अड़तीस की वजह से एक हज़ार तैंतीस रन है, पैंतीस विकेट है। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज है और पहली मैच के अंदर सिर्फ पाँच गेंदें ही करवाई थी, लेकिन लास्ट मैच के अंदर बीस गेंदों की पूरी ओवर्स करवाई थी। तो यहाँ पर डेनियल लियाकत हमारे लिए ट्रम्प कार्ड बन सकते हैं। इन इवन आप लोग इनको स्मॉल लीग में भी ट्राई कर सकते हो, क्योंकि एक तो ये चौथे नंबर पर बैटिंग के लिए आते हैं, प्लस यहाँ पर पूरी ओवर्स करवाएंगे। इसके अलावा ऐसे सैयद हमजा से मुझे थोड़ी बहुत एक्सेप्टेशन थी, क्योंकि इनका पिछला टूर्नामेंट काफ़ी अच्छा रहा था। यहाँ से चार मैचेस की बात करूँ तो एक मैच के अंदर बीस रन, अट्ठाईस पर एक बार यहाँ पर इन्होंने सिक्सटी एट भी किया था। तो ये बंदे के ऊपर आप लोग चाहो तो रिस्क ले सकते हैं। इसके अलावा से नायक मोहम्मद ने लास्ट मैच के अंदर फोर्टी सिक्स रन की पारी खेली, लेकिन बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा नीचे है, तो यहाँ पर लेके जाना थोड़ा सा रिस्क तो जरूर रहेगा। हालांकि दिखेगा आपको विकेट कीपिंग सेक्शन से, ट्राई करना चाहो तो कर सकते हैं। कैसर नवाज ने पहली मैच के अंदर बयालीस रन की पारी खेली थी, लेकिन इसके बावजूद हमने नहीं लिया। तो ऐसा ही कुछ मैं यहाँ पर नायक मोहम्मद के साथ भी कर सकता हूँ। चाहो तो यहाँ से इनमें से किसी एक को आप लोग अपने अकॉर्डिंग ट्राई कर सकते हैं। आ, बाकी बात करें यहाँ पर शाहिद भुट्टा की, जिन्होंने लास्ट मैच के अंदर तीन विकेट निकाले, पहली मैच के अंदर दस रन किए, साथ में एक विकेट निकाला था। आ, बाकी ओवर से दोनों मैच के अंदर पूरी करवा रहे हैं और विकेट भी दोनों मैच के अंदर निकाल रहे हैं, तो यहाँ से ले सकते हैं। इसके अलावा से फारूक मोहम्मद पहली मैच के अंदर हमारे वाइस कप्तान थे, लास्ट मैच के अंदर हमने इनको एज अ प्लेयर लिया था। आगे भी आप लोग इनको एज अ प्लेयर के साथ कप्तान वाइस कप्तान कर सकते हैं। पिछला टूर्नामेंट इनका ठीक ठाक रहा था, यहाँ पर कुछ बैटिंग से भी इन्होंने परफॉर्मेंस दिए थे, तो भरोसा कर सकते हैं यहाँ पर फारूक मोहम्मद के ऊपर। हज़रत बिलाल पिछली दोनों मैच के अंदर विकेट्स निकाल रहे थे, इनको डेफिनेटली लेके जाना है यहाँ पर, दो दो विकेट निकाले पिछली दोनों मैच के अंदर। इसके अलावा ऐसे लास्ट मैच के अंदर भी मैंने इनको कप्तान वाइस कैप्टन सजेस्ट किया था, यहाँ पर भी मेरा सजेशन है, आप लोग इनको कप्तान वाइस कैप्टन कर सकते हैं। मोहम्मद अली महरवी ने लास्ट मैच के अंदर एक विकेट निकाला, ये बंदा यहाँ पर पूरी ओवर्स करवा रहा है। लास्ट मैच के अंदर बीस गेंदें पूरी करवाई, जहाँ पर एक विकेट निकाला और पूरी ओवर्स करवाएगा तो विकेट पक्का निकालेगा, कोई शक नहीं। यहाँ पर राइट आर्म फास्ट गेंदबाज है। स्टार्टिंग में यहाँ पर हजरत बिलाल और मोहम्मद अली महरवी और डेथ ओवर्स में यहाँ पर डेनियल लियाकत के साथ यहाँ पर शाहिद भुट्टा डेथ में डाल रहे हैं। और इसके अलावा बेंच में से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टैट्स और उनके अपडेट वगैरह टेलीग्राम में मिलेंगे आपको। जल्दी से telegram channel को ज्वाइन करना रहेगा और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप लोग को उसी लिंक से telegram channel को ज्वाइन करना है। प्रीमाइट ट्रांसपोज की बात करते हैं, जो कि दो मैच खेली है और दोनों की दोनों यहाँ पर हार के आ रही है। ओपनिंग में कौन है? तो सनाउल हक भट्टी के साथ यहाँ पर रफीक जमन ने ओपनिंग करवाया। सनाउल हक भट्टी की बात की जाए तो पहली मैच के अंदर जीरो पे आउट हो गए थे, पांच गेंदें करवाई थी जहाँ पर इनको विकेट नहीं मिली थी। बाकी इनका परफॉर्मेंस ठीक है, यहाँ पर रिसेंटली इतने अच्छे फॉर्म में है नहीं। बाकी यहाँ से इन्होंने ओपनिंग के साथ ओवर्स करवाई थी तो रिस्क लेना चाहो तो ले सकते हैं। बाकी रफीक जमन वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। लास्ट मैच के अंदर इन्होंने बैटिंग और बॉलिंग दोनों ही से अच्छा परफॉर्मेंस दिया। यही चीज़ इन्होंने पिछली टूर्नामेंट के अंदर भी की थी और ये चीज़ मैंने आपको बताई थी कि ये बंदा रिसेंटली अच्छे फॉर्म में। मैंने यहाँ पर पहली मैच के अंदर कप्तान वाइस कैप्टन सजेस्ट किया था, लेकिन वहाँ पर हमारा काट दिया इन्होंने। <laughs> ठीक है, दो रन किए थे और बैटिंग से काफ़ी नीचे आए थे। लास्ट मैच के अंदर ये बंदा ओपनिंग में आ गया और साथ में बीस गेंदें पूरी करवाई। तो वही चीज़ मैंने बताई थी आपको लास्ट मैच के अंदर कि कभी भी ये ओपनिंग में आ सकता है, क्योंकि मैक्सिमम टाइम ये ओपनिंग में ही खेलता है, ओपनर बल्लेबाज है, तो एक्सेप्टेशन कर सकते हैं। बाकी देखो पहली मैच के अंदर नीचे खेला था तो ऐसी कुछ अनहोनी भी हो सकती है। बाकी मैक्सिमम टाइम ये ओपनिंग ही करवाना चाहिए। बाकी as a player very important pick रहेगा, कप्तान वाइस कप्तान आप लोग इनको रिस्क के तौर पर कर सकते हैं। अहमद खान की बात करते हैं जो कि लास्ट मैच के अंदर विकेटलेस रहे, बीस ओवर्स की गेंद, सॉरी बीस गेंदे नहीं, बीस गेंदे की ओवर्स करवाते हुए। आ, बाकी ठीक है, बॉलिंग बॉलिंग से तो ठीक है, लेकिन बैटिंग से आप लोग एक्सेप्टेशन कर सकते हैं। इरफानुल्लाह को जरूर सजेस्ट करूंगा मैं ये बंदे को, हालांकि इनसे मुझे बॉलिंग से बहुत ज़्यादा एक्सेप्टेशन थी, ऐसा कुछ हुआ नहीं अभी तक, तो दोनों मैच के अंदर बॉलिंग बैटिंग से ठीक ठाक एडवांटेज दे रहे हैं, तो ऐसे एज अ प्लेयर हम लोग इनको लेके जाएंगे इरफानुल्लाह को।
अब्दुल शकूर, जो कि पहली मैच के अंदर सिक्सटी फाइव रन की एक अच्छी पारी खेलने के बाद लास्ट मैच के अंदर ग्यारह की है, एक्सेप्टेशन कर सकते हैं। रिसेंटली ये बंदा ज़बरदस्त फॉर्म में, इवन लास्ट मैच के अंदर हमने इनको कप्तान या वाइस कैप्टन किया था। आप लोग चाहो तो एक बार फिर से भी इनको कप्तान वाइस कैप्टन कर सकते हैं। फहद नवाज ने भी लास्ट मैच के अंदर पच्चीस रन की एक अच्छी पारी खेली थी। बाकी रिसेंटली ये बंदा इतने अच्छे फॉर्म में है नहीं, हालांकि इनके पास काबिलियत है कि ये इस लेवल का परफॉर्मेंस दे सकता है, लेकिन रिसेंटली इतना अच्छा फॉर्म है नहीं, तो अभी के लिए इनको लेके जाना रिस्की है, तो इनको आप लोग जेल वगैरह में ही ट्राई करेगा। हालांकि हालांकि टीम की कैप्टनशिप यहाँ पर रफ़ीक जमन करवाएंगे, तो यहाँ पर रफ़ीक जमन टीम के कप्तान रहेंगे और Fahad Nawaz as a player खेलेंगे। बात करें हम लोग यहाँ पर मेहरबान शाह की, जो कि राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाज है, जो कि यहाँ पर डेथ ओवर्स में खास तौर पर यहाँ पर गेंदबाजी करता है। लास्ट मैच के अंदर पंद्रह गेंदें करवाई थी, जहाँ पर एक विकेट मिला था। पहली मैच के अंदर ओवर्स नहीं करवाई थी, लेकिन मैंने आपको बताया था यहाँ पर देखो ओवर्स करवाएगा तो यहाँ पर इस लेवल के परफॉर्मेंस दे सकता है राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाज। मोहम्मद इरफान ने ओवर्स नहीं करवाई पिछली दोनों मैच के अंदर, बाकी ये भी रिसेंटली अच्छे फॉर्म में, तो ये कभी भी ओवर्स करवा सकता है। बाकी अभी के लिए हम लोग इतना बड़ा रिस्क नहीं लेंगे। जसीम जवाद हुसैन को ले लेंगे, जिन्होंने एक एक विकेट निकाला था लास्ट मैच के अंदर। बाकी रेगुलर ये पूरी ओवर्स जरूर करवाएंगे। पिछली बार टी टेन में खेले थे, वहाँ पर इन्होंने रेगुलर ओवर्स करवाई थी और वहाँ पर भी एक्सेप्टेशन है, यहाँ पर भी ये पूरी ओवर्स करवा सकते हैं। शाकिब खान ने काफ़ी निराश किया भाई, काफ़ी अच्छा बल्लेबाजी भी है, काफ़ी अच्छा गेंदबाजी भी है, लेकिन दोनों में से एक भी इनको चांस नहीं मिल रहा है, ना तो बैटिंग करने का ना ही बॉलिंग करने का, तो अभी के लिए इनको लेके जाना रिस्की रहेगा। रियाज खालिद ने पहली मैच के अंदर ओवर्स करवाई थी, जहाँ पर एक विकेट निकाला था। लास्ट मैच के अंदर बैटिंग भी नहीं आई, ओवर्स भी नहीं करवाई। इसके अलावा यहाँ पर देखो पिछली टूर्नामेंट इनकी ठीक ठाक रही थी, रिस्क लेना चाहो तो ले सकते हैं। स्टार्टिंग में यहाँ पर मेहरबान शाह के साथ यहाँ पर जे जे हुसैन, डेथ ओवर्स में भी ये दोनों ही रहेंगे। इसके अलावा बेंच में से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टैट्स और उनके अपडेट वगैरह टेलीग्राम में मिलेंगे। जल्दी से telegram channel को ज्वाइन करना है और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप लोग को उसी लिंक से टेलीग्राम को ज्वाइन ज्वाइन करना है। अभी के लिए देख लेते हैं हमारी डेमो फैंटासी टीम कौन सी हो सकती है, कौन से प्लेयर को लेकर जाना और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ड्रॉप कर सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से यहाँ पर अब्दुल शकूर को हम लोग लेके जा रहे हैं। यहाँ से चाहो तो आप लोग नायक मोहम्मद को ले सकते हैं, क्योंकि वैसे भी यहाँ पर बैटिंग से कोई खास ऐसा प्लेयर नहीं जिनके ऊपर हम लोग बड़ा रिस्क ले सकते हैं। बैटिंग सेक्शन में यहाँ पर दाऊद एजाज रहेंगे, बाकी Shakib Khan one of the best player है, टॉप में खेला तो मतलब ओपनिंग या वन डाउन करा तो। इसके अलावा से सैयद हमजा को आप लोग चाहो तो रिस्क ले सकते हैं, बाकी कैसर नवाज ओके ओके रहेंगी। ऑलराउंडर सेक्शन में यहाँ पर फारूक मोहम्मद है, इनके साथ यहाँ पर जे जवाद हुसैन है, इनके साथ यहाँ पर रफ़ीक जमन है, इनके साथ यहाँ पर मोहम्मद अनवर खान और डेनियल लियाकत हमारी टीम के अंदर रहेंगे। बाकी सहान अकरम के ऊपर खास आप लोग रिस्क ले सकते हो। बॉलिंग सेक्शन में यहाँ पर मेहरबान शाह, इनके साथ यहाँ पर हज़रत बिलाल, इनके साथ यहाँ पर मोहम्मद अली महरवी और इनके साथ यहाँ पर इरफान उल्लाह हमारी टीम के अंदर रहेंगे। आ, बाकी तो यहाँ पर कोई खास रिस्क लेने की ज़रूरत नहीं। बाकी टीम की बात करते हैं तो टीम के कप्तान हमारे रहेंगे ऐसे मोहम्मद अनवर खान, वाइस कैप्टन हज़रत बिलाल है, इनके साथ फारूक मोहम्मद और दाऊद एजाज बेस्ट ऑप्शन है कप्तान और वाइस कैप्टनशिप के लिए स्मॉल लीग के लिए।
और बाकी तो टीम कुछ इस तरह से रहेगी। इसमें लाइन अप के बाद बहुत सारे चेंजेस हो सकते हैं प्लेइंग प्लेइंग इलेवन में, और प्लेइंग इलेवन में चेंजेस होंगे तो नो डाउट यहाँ पर टीम में भी चेंजेस होने वाला है। तो फाइनल मेरी स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग की जो भी टीम रहेगी वो मैं आपको telegram channel पर देने वाला हूँ, और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप लोग को उसी लिंक से telegram channel को ज्वाइन करना है। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो आप लोग लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर जल्दी से जल्दी मिल जाएंगे। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक आप लोग पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छे से एनालिसिस करो, अच्छी टीम बनाओ, अच्छी विनिंग करते रहो। हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।